नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आसुबट आइस में आप सभी का स्वागत है आईए हम आप सभी के लिए एक महत्पूर्ण खास रिपोर्टिंग तैयार किया हूँ जिससे की आप समझ सकते हैं कि इसके बेहर मानों को या जिजनतू को जीना दोड़ लव है जल ही जीवन है क्या आपने सोचा है और आप सोचे है तो सबसे अच्छी खबर है कि या जल ही जीवन है क्या आप कभी इस बात को सोचा है यदि नहीं तो सोचिए सबसे पहले मानों के लिए क्या चीज सबसे महत्पूर्ण है सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण है हम सभी के जीवन के लिए जल उसके बाद हवा उसके बाद खाना तो हम सबको या महत्पूर्ण जो हमारे लिए खाद बदार्थ है इसे और समना चाहिए, जल बचाव करना चाहिए, और हवा, सुध्ध हवा के लिए पेड पौधे लगाना चाहिए, और सुध्ध खाना खाना चाहिए, और खाना फालतू नहीं फेगना चाहिए, हमारे कहने का उद्देश यह है, कि सब को महत्पूर चीजों को समझें और इसकी बचत करे हमें बहुत कुछ भविश्यों में मदददार होगी वैसे हमें हर कई छेत्र में एक बचत की पहल लेकर चलना चाहिए पानी की कमी ना होने पाए इसके लिए सतर करेना चाहिए आए एक रिपोर्टिंग आपको दिखाते हैं राजिस गुपता जी रिटाय सुरच्छा गिजारी है और उनके एक संदेश आपको सुनना चाहिए हमारे देश के सभी पैंशन होल्डर्स को बहुत बहुत सुपकामना है और नमस्ते आप सब लोगों को मालूम होगा कि जब हम सरकार की सेवा करते हैं तो सेवा करने के बाद एक निश्चित समय के बाद हम लोग सेवा निर्वित हो जाते हैं और सेवा निर्वित हो जाने के बाद सरकार हमें पैंशन देती है और उस पैंशन को हम लोग हर महिने बैंकों के माध्यम से प्राप्त करते हैं और उस पैंसन के लिए हम लोग अपने परवार के अपने स्वियम के और बहुत सारे जो समाज में कार होते हैं उसमें उसका उप्योग करते हैं क्योंकि ज़्यादा तर लोग जो है इसके माध्यम से अपने परवार की परवरिष करने में लगे रहते हैं क्योंकि बहुतों की जिम्मेदारियां खतम नहीं होती है और जब तक ये जिंदगी है तब तक जिम्मेदारियां भी रहती है ऐसा नहीं कि आप सेवा निर्वत हो गए तो आपकी जिम्मेदारी खतम होगी जाए वो समाज की जिम्मेदारी हो जाए वो देश की जिम्मेदारी हो जाए परवार की ह हर ब्यक्ति को इसमें लगा रहना पड़ता है और लगना भी चाहिए यह हम लोगों की एक मानवता भी कहती है परन्तु हम लोगों ने जब सर्विस की जब सेवा की सरकार की हर महिने जो हमें पैसा मिलता था सेलरी मिलती थी पागार मिलती थी पैमेंड मिलती थी उस पर हर महिने हर साल जो भी इंकम टेक्स आता था वो हम लोगों को अपनी सरकार को देने के लिए बाकाइदा हम लोग उसको देते थे और हर ब्रत्य वर्स में इसको हम लोग देते रहे और दे भी रहे हैं जो लोग इस समय सेवा कर रहे हैं हमारा कहने का मतलब यह है कि जब हमने सेवा समाप्त की सेवा निर्वत हुए तो जो हमें पैंसन मिलती है उस पैंसन के अमाउंट पर हम लोगों को सरकार को रहमत दिखानी चाहिए कुछ सोच विचार करके ऐसे दिसाने देर देने चाहिए कि इस पर इंक अलग से कार नहीं कर रहे हैं यह जो हम लोगों ने अपने योन जीवन से लेके लास्ट तक जो हमने अपना समय सेवा में गुजारा लगाया उसके बदले में जो हमें जीवन यापन करने के लिए जो पैसा मिल ला है पैंसन के रूप में वो एक तरह से देखा जाए तो हमा पारे लिए एक तरह का जीवन या पन का पैसा है उसमें कोई भी तरह की इस तरह की चीज नहीं आनी चाहिए कि उसमें हमारा जो है इंकम टेक्स कटे और हम लोग इंकम टेक्स दें और खास्तोर से हमारे बहुत से पैंसंस एसूसेशन संगठन बहुत से पैंसंस फोरम ने इस सब के लिए गृत मंत्राले से भारत सरकार से अन जगाओं पर इस पर चर्चा की है मगर अभी तक इस पर कोई मानुविये संबेदनाओं के साथ कोई ऐसा विचार बियुक्त सरके कोई ऐसा निराकरल नहीं निकला है जो की हम लोगों के लिए एक सुब्दा जनक सुगम चीज हो इसलिए हाँ जोलके हम अपने देश के माननिये जो हमारे देश को देखने वाले प्रधान मंत्री जी हैं उनसे मेरी देश के नागरिकों की तरफ से पेंसंस हुल्डर की तरफ से एक जो है अनुरोध है एक जो है रिक्वेस्ट है एक जो है उनसे मेरी बिंती है अपील है कि कम से कम इस पर विचार करें और इस पर विचार करके वो देखें कि देश के बहुत से लोग हैं जो पैंसन पा रहे हैं उनका इंकम टेक्स नहीं कट रहा तो हम ऐसे कमचारियों को अधकारियों को जो देश की सेवा में लगने के बाद सेवा निर्थ हुए और इस तरह की चीजों से जो है हम लोग ग्रसित हैं इंकम टेक्स देने के लिए हम लोगों को जो है अभी भी इंकम टेक्स देने की बात होती है इसलिए एक बार अपील है हमारे उच्छकारियों से हमारे उच्छे हमारे जो उच्छे लोग हैं जो इस पर बैठ कर ध्रान दे सकते हैं उन सभी से कि आये हम सब लोग आप से यही बिंती करते हैं हमारे जो है माननिय रास्पती भारत सरकार, माननिय प्रधान मंतरी भारत सरकार, माननिय वित्य मंतरी भारत सरकार, माननिय रक्षा मंतरी भारत सरकार और अनमंत्रालों के जो भी हमारे मंतरी गढ़ है उन सबसे मेरा हाँ जड़ के निवेदन है कि इस पर सब सेब निर्मित लोगों के साथ ऐसा उद्हारण पैस हो जो हम लोग इंकम टेक्स देने से अपने को सगंता से हम लोगों को छूट मिले और इस से हम लोग जो है किसी भी तरह से इसको इंकम या इंकम टेस्क देने के लिए ना हम लोगों को पेरित किया जाए ये हमारी एक अपील है एक बिंती है जिसको हम लोग के तरफ से आपको पेशित है आप जरूर इस पर अपना जो है बहुमूल सुझाव देकर हम लोगों को जो है इस कारे में जो है जरूर जरूर सही उप यह हमारी देश के नागरुमक के तरफ से हमारे पेंस्टन्स संग्ठन की तरफ से सभी की तरफ से यह अपील है और आसा करता हूं कि अपील पर अवस्थ विचार किया जाएगा इस पर कुछ न कुछ अवस्थ बात रखी जाएगी और हम लोग जो है नीत आयोक से भी यही नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकॉन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियों को आपको नोटिफिकेसन मिल जाए धनबात